उनाइटिग फॉरॉम ऑफ बैंक यूनियन के आवाहन पर बैंकिंग शेत्र के सभी नौ यूनियन के सदस्यों अधिकारियों व करमचारियों ने इलाहबाद बैंक से सिविल लाइन मुरादबाद प्रांगण में धरना प्रदर्शन कर बैंक खरताल कर अधिकारियों करमचार प्रदान मंत्री को एक ज्यापन भेजा, ग्यापन में कहा गया कि वेतन पुनरी शन कर 20% वृद्धी के साथ लागू किया जाए, बैंक शाखाओं में 5 दिवसी कारी किया जाए, नई पेंशन योजना, NPS को समाप्त किया जाए, शाखाओं के कारोबार का समय तथा भोजन काश का समय निर्धारित किया जाए, आदी इन से मांगों को लेकर बैंक अधिकारियों वकरमचारियों ने प्रदर्शन कर ग्यापन भेजाए, यह हम लोग की दोद्रिक्षे हरताल है, 31 जन्वरी और पहली फरवरी हो, हम लोग की 12 सुत्रिय मांगे हैं, जिन में हम लोगों लंबित वेतन समझाथा, नावंबर 2017 से लंबित है, लगबग 40 राउंड की वारता होने के बावजूद भी लगबग 10 परसेंट, 1 परसेंट की बढ़ोतरी करते हुए, हमारी 20 प्रतिशत की वेतनवर्दी की मांग के विपरीद, अभी तक हमको 15 प्रतिशत की वेतनवर्दी का प्रस्ताव, आई बीए द्वारा दिया गया है, और पांच दिवसिये बैंकिंग, क्योंकि लगातार भारत सरकार द्वारा हर कैश ट्रांजेक्शन का विरोध करते हुए, डिजिटलाइजेशन को बढ़ावा देने हैं तो, लगातार प्रियास किये जा रहे हैं, इसके म अपना पूरा जीजान जुटा रहा है, वो चाहे शुरुआती दोर में जंदन खातों की योजना रही हो, या भारत सरकार द्वारा घोशित की गई, हमारी नोट बंदी रही हो, इन सब के लिए बैंक कर्मियों ने दिन राज जाकर पूरी मेहनत के साथ अपने परिवारों भी चिंताना करते हुए, और हमारे कुछ बैंक कर्मियों द्वारा अपने प्राणों की आउती भी, अपने कारे को संबादित करने में दी गई, इस सब को मद्यनाजर रखते हुए, लगातार भारत सरकार से पुर्जोर, ये मांग की गई है, आज जो ग्यापन दिया है, य सान्बोती पूर्ण पिचार किया जाए, क्योंकि हमारी कोई भी मांग नाजायज नहीं है, हमारी सबी मांगे जाए, दन्हों